बाबा नहीं करओगी इस बाद का तो जवाब दे दो मैया संतों से वड़ी संतों की सीत्व प्रसादी है अर्थात संतों का बचा हुआ भोजन प्रसाद जो है वो संतों से भी बढ़ा है और आज उसका पृत्यक्षू उदानन मिल गया कि संतों की शीद प्रसादी प्राप्त करते ही अजामिल का जीवन दर्सन पुना बदल गया खूब सेवा की रात्री भर की तन हुआ आनंद के साथ जागरन हुआ प्रात्यकाल फिर सेवा हुई और संत बोले अजामिल बेटा तुने हमारी बड़ी सेवा की है बोल तु क्या बर्दान चाहता है यह फूट फूट करके रोनी लगा महराज मेरा जीवन बड़ा गरित है बड़ा निंदनी है मेरा कैसे उत्हार होगा मैं तो मेरा जीवन को कर्मों में निकल गया ऐसा कौन सा दुशकर्म है जो मैंने नहीं किया चरण पकड़ लिए सभाव से किर्पालू संतों ने उठा करके अजामिल को हिर्दे से लगा लिया बेटा हो गया सो हो गया अब मत करना चिंता मत कर तेरा जीवन बदल गया और सुमगति की प्राप्ति होगी है शोन अब हम चलते हैं और मालूम पढ़ता है ब्राहमनी गर्वडी है भैसा को को ब्राहमनी का मालूम् पढ़ता है मिल billion फूर इसके गर्व से बेटा पैसा होगा तो भया अजा मिल तुम अपने बेटे का नाम नारायन रखना बोलो भक्तवसल भगवाने की जय और एशा कहकर कीर्थन करते हुए पुना संत जिसको देश के लिए आये थे उसको पूर्ण करके स्वस्थान को लोट गए अब समय पाकर के ब्रहमनी के गर्व से बालक पैदा हुआ और यह लड़का पैदा हुआ नाम भी सुनिश्चित था अजा मिलने इसका नाम नारायन ही रखा न बचय को पंडित बेद पढ़े जहां से सुनना न बचय कोई पंडित बेद पढ़े न बचय कोई उंचे चिनाए अटा न बचय कोई जंगल बास किये न बचय कोई सीस बढ़ाए जटा दिन चार चला चल यो तुलसी नर नाहक क्यों सब ठाट ठता जो भलाई चहो जो भलाई चहो सियराम भजो नहीं आवत सिर्पे काल डटा मिर्तियु नाच रही है सिर्पर जाने कब तूट बढ़े एक एक शण का ध्यान रखते हुए भगवान का नित्य सर्वदा सर्वति स्मरण रखो अंगम गल्लीतं मुंडम पलीतं दसन बिगीनं आतं तुन्डम नेहो अंगम गल्लीतं पलीतं नेहो अंगम गलितं, मुंडम पलितं, दसन देनं, आत्रम तुन्डं, प्रिट्डो यातिक्रे, इत्वादनं, तदपिनमुन्के, आशाः पिंडं, तदपिनम् अंग गल गए, सिर सफेद हो गया, मुख में से दात ज़र गए, गृत्धा वस्ता आगई, चला नहीं जा रहा है, दंड का सहारा लेना पड़ रहा है, गुटने जवाब दे गए, लेकिन, आज भी तृष्णा पीछा नहीं चोड रही है, सम्हलो, और भगवान के लिए समर्पित हो जाओ, सम्पत्ति का बहुत बड़ा हिसा भगवान के सुब कर्मों के निमित खर्च कर दो, अंत में, ये बीमार पड़ गए हैं, और बीमार पड़े तो इनके प्राणों को लेने के लिए, अजामिल के प्राणों को लेने के लिए यमदूत आए, यमदूतों की जो भयंकर आकरती इन्होंने देखी है, लंबे लंबे दांत, तीठ नुकीले दांत, अटपटे के लंबे लंबे भयंकर काली देख, देखने में भयंकर ड्रग लगए, ऐसे नेत्र, इनको जब देखा है, तो देख करके, मृत्यू की सहिया पर पड़े हुए अजामिल घवरा गए, घवरा गए, छटपटाने लगे, बेचेनी में, ब्याकुल जब हो गए, तो घवरा करके, साहिता के लिए, इन्होंने अपने सब से छोटे बेटे का नाम रटना प्रावर्म कर दिया, नारायन, बेटा नारायन, बेटा नारायन, जो नारायन का इन्होंने नाम यमदूतों के डर के कारण लिया, तो नारायन का पवित्र नाम जो गोलोग धाम में पहुँचा, तो भगवार नारायन ने तुरंत अपने पारशत बेदिये, जाओ, मेरे भक्त पर आपत्ती पड जही उसकी रख्या करो दूत दौर कड़े पार्षक दौर पड़े और दौर कर के आए तो देखा कि यमदूत कड़े उन नहीं सामधान यह भगवान का यह ईए हामत लगा लां को यमदूत बोले यह बहुत हमका यह लगाें क्या भगवान का नाम निकल ही नहीं सकता ये तर्क दिया फिर उनकी बेद चर्चा हुई है वेदत त्रई पर चर्चा हुई है बेद के आधार पर बहस हुई है यमदूतों में और भगवान के पारशदों में पड़े पड़े अजा मिलने इनके मुखसे वेदत त्रई की चर्चा सुने वेदों की व्याख्या सुने और अंत में यमदूतों को परास्थ होना पड़ा ख़देड दिये गए और ये अपने भगवान के भक्त की रख्या करके भगवान के पास पहुँच गए और इस तरह इसके बाद फिर बारह वर्ष और जिये अजा मिल और भगवत संबन्दी कारे करते वो भगवत धान को प्राप्त बोलो भगवत सल भगवान के जिस परमात्मा ने हमें बनाया हमने उसी परमात्मा को भोला दिया जिन तन दियाओ शोई भिसरायो में ऐसा नमक हरामी मोसन कौन को तिल खल सामी मोसन कौन कौटिल खल कामी मोसन कौन कौटिल खल कामी जो तन दियाओ ताही भिसरायो जो तन दियाओ ताही भिसरायो ऐसा नमक हरामी मोसन कौन कौटिल खल कामी हो सन कौन कुट्रे धलका में भर भर उदर विशय कुधायो जैसे सूकर ग्रामी भर भर उदर विशय कुधायो जैसे सूकर ग्रामी हर जन छाण हरी विमुखन की दिश्दे दे करे गुलामी मोसन कौन कुठिल खलका मोसन कौन कुठिल खलका तर हुआ कौन कुण कुग तर्व करे शधन कुछ्डिल खलका ήफ neutrlement ि दे भर दे आज़ामी ग्फच्द की विवडन कॉड़क्कक क gera'交 Влад आपी कौन बड़ो जग मोदे सब पती तन में नामे आपी कौन बड़ो जग मोदे सब पती तन में नामे सुर्पत को ठोरता है तो मुगिन श्रीपत स्वामी मोसन कौन कुटिल खलका में आरे जो तन दियों ताही विशरायों में आप जा करके विशरायों में नामे कौन कुटिल खलका मोसन कौन कुटिल खलका मोसन कौन कुटिल खलका बोलो भगवसल भगवान की जय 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 श्री राभे अब जा करके महराज परीख्यत को स्थान तो न मिले पुझ शुकदेव जी बोले राजन भगवा चरित्रा वली में आगे का चरित्र सुनिये एक बार देवराज इंद्र अपने आसन पर विराजमान थे सामने से गुरु जी आ गए गुरु ब्रहस्पत जी आ गए गुरु जी को देख करके न तो शिष्य इंद्र देव खड़े हुए ना तो अभवादन किया ना तो स्वागती ही किया और बैठे रहे राजमत में देवराज इंद्र अपने गुरु को भूल गए गुरु जी को यह वात अच्छी न लगी और लौट दिये उसी ततकाल वहां से लौट दिये अब जब गुरु जी लोट कर चले गए तो देवराज इंद्र को अपने इस कर्म का एशास किया हुआ कि मैंने अच्छा नहीं किया क्या करना चाहिए था गुरुम द्रिष्ट्वा समुतिष्ठे अभिवाद्य कृता अंजले गुरु जी को देख करके आसन से खड़ा हो जाए हाथ जोड़ करके अभिवादन करे कम से कम इतना काम करे राम जी से सिख्या लीजिए राम जी अपने महल में बिराज माने गुरुदे गुरुदे वसिष्टी पदारे तो राम जी ने क्या किया एक बार वसिष्ट मुनी आए एक बार वसिष्ट मुनी आए एक बार वसिष्ट मुनी आए जहां राम सुख धाम सुहाए अतियादर अतियादर रगुना यक कीना पदपथाद पादो दखेलीना एक बार वसिष्ट मुनी आए जहां राम सुख धाम सुहाए आचरण तो ऐसा करना चाहिए ता जब वसिष्ट जी आए तो महराज स्री राम खड़े हो गए सम्मान के साथ पुछ चासन पर विराजमान करके चरण कमल धोए और उनका चरणा मृतार होगा राम जी का चरण और महराज ब्रह्ष्पति देव आसन से उठे तक नहीं गुरु जी लोट गए अब जब अपने कर्म का एसास हुआ तो डूड़ने की कोशिश की लेकिन मिले नहीं मिले नहीं तो देवताओं की इस कमजोरी का शुक्राचार जी को पता पड़ गया पता पड़ गया तो शुक्राचार जी ने कहा जिसका गुरु रूट जाए संसार में उसको सहारा देने वाला उसको बचाने वाला कोई होता नहीं गुरु रूट गए हैं आक्रमन कर दो आक्रमन महराज तोरंत आक्रमन हो गया और इतनी बुरी तरह देवताओं की पराज है हुई कि जिसका वरण नहीं किया जा सकता स्वर्ग से निकाल दिये गए देवताओं भटकते भटकते डोडने लगे दुखी देवताओं ब्रह्मा जी की शरण में गए ब्रह्मा जी ने कहा कि ठीक है अब गुरू के बिना तो काम नहीं चलेगा गुरू जी मिल नहीं रहे हैं खूब ढूड़ा जा रहा है तो ऐसा करिए दिश्वरू के पुत्र त्वष्टा को आप अपना गुरू बना लीजिए अगर वो तुमारा गुरुत्व स्विकार कर ले तो उनकी बताई हुई विद्या से तुम पुन जीत सकते हो महराज ऐसा ही हुआ त्वष्टा जी के पास गए ये त्वष्टा जी की जो मा थी रचना जिसका नाम था ये दैती की बेटी थी और विश्वरूप की माँ दैती की बेटी थी और पिता इनके ब्राहमर थे त्वस्टा जी त्वस्टा पुत्र विश्वरूप के पास कहे कि महराज आप हमारा गुरुत च्विकार कर लिजिए आप हमारे पुरोहित बन जाएए और यक्य कराएए ताके हम अपने दुश्मनों को जीत सकें उपरोहित्य कर्म ओ कर्म आति मंदा उपरोहित्य कर्म कर्म आति मंदा देद पुरान सुम्रीती सुम्रीती करे निंदा जय हो वेद पुरान सुम्रीती सुम्रीती करे निंदा महराज ये पुरोहित का कर्म तो अत्यंत निंद नहीं है गरहित है वेद पुरान इसकी निंदा करते हैं आता मैं नहीं करूँगा देवताओं ने खोब खुशामत की खोब बिंती की अंत में विश्वरुप जी को गुरुप बनना पड़ा विश्वरुप गुरुव ने इन्होंने नाराइन विद्या का दान पिया अर्थात कहा कि तुम नाराइन विद्या को धरन करके अपने दुश्मन दैत्यों के साथ युद्ध करो और नाराइन कवच दे दिया जिसके साहरे से ये पुनह युद्ध में जाकर के लड़े और दैत्यों पर विजय प्राप्त कर ले पूजी शुकदेब जी बोले राजन परीखित विश्वरूप के तीन सिर थे एक से ये सौम पान करते थे एक से ये सुरा पान करते थे और एक से ये आहुती देते थे मंत्र बोलते थे और यदा कदा मुका लगते ही ये अपने नाना मामा दैत्यों के कल्यान के लिए भी आहुती दे देते थे ये बात देवराज इंद्र ने देख ली उसको अच्छी न लगी कि गुरु हमारे और इनके सतकर्म से पुष्ट हो हमारे बैरी ये जब कर रहे थे और देवराज इंद्र ने जब करते हुए इनका सिर काट दिया पलता ब्रह्म हत्या पीछे पड़ गई वेद पाट करते हुए ब्रहमण का सिर काट दिया तो बड़े दुखी हुए अंत में इनकी हत्या को चार जगे स्विकार किया गया है परत्वी ने स्विकार किया कि तुम्हारी चोथाई हिस्सा में लेती हूं और बर्दान दिया देवराजंदर ने कि तुम्हारे गड़े अपने आप भर जाएंगे विरिख्यों ने जो जो उसर जमीन है यह वही ब्रह्म हत्या है विरिख्यों ने कहा कि एक बड़े चार भाग हम स्विकार करते हैं वो ले ठीक है गौंद जो निकलता है विरिख्यों से यह वही ब्रह्म हत्या है देवराजंदर ने आशीरवाद दिया कि तुम्हारे कटे हुए भाग अपने आप जुड़ जाएंगे चौथाई भाग जलने स्विकार किया जो जल का जो फैन है जो जाग के रूप में जो गंदगी निकलती है यह वही ब्रह्म हत्या है इनको वर्दान मिला जल को कि खूब खर्च करने पर भी यह कम नहीं होगा बचे हुए चतुर्थ भाग को इस्त्रियों ने स्विकार किया इस्त्रियों में जो मासिक धर्म होता है यह वही ब्रह्मत्या है इनको आशिरवाद दिया कि तुम हर अवस्था में अपने पती को संतुष्ट रख सकोगी बोलो भक्तवसल भगवाने की उन्हाराज ब्रहमत्या हुइं कमजोर पडगे फिर लड़ाई लड़ी है ये असंतर फिर दैठी फिर जीत गए हैं और देवता भगवान की शरंड बें आए और सरल्ड में जाने पर भगवान ने ब्रहमा जू शी ब्रह्मा जी ने बताया कि तुम जाओ और जाकर के दधीची जी से दधीच रिशी से प्रात्ना करो अगर वो अपने शरीर की हड़ियों को तुम्हें दे दे तो उन हड़ियों से जो हथ्यार बनाए जाएगा उसकी मार से दैत्यों की पराजे होगी उससे कम कोई उपाय नही की जय जय श्री राव मेरी श्री राज धरन की श्री राधा गोविंद भगवान की जय माराज देवताओं को इशारा कर दिया ब्रह्मा जी ने कि आप जाएए और दधीची महत्मा से आग्रह करो प्रात्ना करो अगर वो तुम्हारी प्रात्ना स्विकार कर ले तो तुम्हारा काम बन जाएगा समस्त देवगण इखट हो करके दधीचीजी के पास गह अब देखे दधीचीजी कोण है दधीचीजी अथरवा रिषी के पुत्र हैं ये ब्रह्म विद्या के जानकार है ब्रह्म विद्या का एक वार ये इंद्र के लिए प्रवचन कर रहे थे देवराज इंद्र के लिए दधीची रिशी ब्रह्म विद्या का प्रभचन कर रहे थे और इंद्र बड़े आनंद के साथ श्रवन कर रहे थे ब्रह्म विद्या को हिरदयंगम कर रहे थे वरणन करते करते ऐसा प्रसंग आ गया जिसमें ये सिद्ध हो गया कि देवराज इंद्र और कुत्ते में कोई अंतर नहीं है ऐसा प्रसंग आया जब देवराज इंद्र के पृति ऐसी बात निकल के आई तो देवराज इंद्र कुरुद हो गए और कुरुद हो करके फटारते हुए आखे निकालते हुए बड़े उची वाणी में कहा सुनो रिशी जी अगर भवश में तुमने यह विद्या किसी से कही तो मैं तुम्हारा सिर्धर से अलग कर दूँगा और बड़ा बड़ाते हुए इंद्र चले गए कालांतर में ददीची रिशीजी से असुनी कुमारों ने ब्रह्म विद्या सीखने की प्रात्मा के ददीची मात्मा ने साप मना कर दिया अगर मैंने तुम्हें उप्तेश किया तो मेरा सिर कट जाएगा असुनी कुमार बोले महराज चिंता मत करो इसका उपचार तो हमारे पास है देवराज को सिर काटने दो बहुत प्रात्मा की रिशी दयालू ददीची जी फिर तैयार हो गए तैयार होते ही असुनी कुमारों ने रिशी ददीच का सिर काट दिया और सामने चर रहे घोड़े का सिर काट दिया अब घोड़े का सिर ददीची के धड़ पर और ददीची का सिर गोड़े के धड़ पर रख दिया और दोनों जीवित हो गए जीवित हो करके महराज ददीची जी अश्व मुख से ब्रह्म विद्या का उपदेश करने लगे अश्व कुमार बैठे हैं सामने जब यह उपदेश करने लगे तो यह ख़वर कानों कान देवराज इंद्र के पास पहुंच गई देवराज इंद्र बड़ बड़ाते आए और उपदेश कर रहे अश्व सिरा ददीची अब इनका नाम हो गया अश्व सिरा अश्व सिरा ददीची का सिर आते ही धड़ात से काट दिया और बड़ बड़ाते हुए चले गए अश्व कुमारों ने क्या किया कटा हुआ सिर लिया उधर में जो घोडे के धड़ पर ददीची का सिर लगा दिया और घोड़े के धड़ पर घोड़े का सिर लगा दिया पूर्वबत हो गए सब और फिर उपदेश करने लगे वो भगबसल भगवान की एक दो देवासुर संग्राम हुआ तो देवता ठक गए थे युद्ध जीत करके अपने अस्त्रों को रख्या करने लगे दैतों को पता पढब गए कि देवताओं के हत्यार ददीची के पास हैं लगत मूंका देखने लगे और अस्त्रों चुराना चाहते थे दधीची महत्मा को पता पड़ गया उन्होंने अभी मंत्रित जल से समस्त अस्त्र सस्त्रों को धो दिया और उनका सारा अंस निकाल लिया और उस जल को स्वेंपी गए यानि कि देवताओं के समस्त्र अस्त्र सस्त्रों का तेज और बल और काठिन्य सब उनकी हड्डियों में समाविष्ट हो गया वल्भक्तवस्तल भगवान की जय देवताओं ने ऐसे दधीचीरी सिसी जाकर के प्रार्थना की प्रार्थना को काफी तर्क के बाद स्विकार कर लिए पहले तो उन्होंने का कि मैं तुमसे प्राण मांगू तुम्हारे तुम देदोगे देवताओं तुम मेरे प्राण मांगने के लिए आये हो निरूत्तर हो गई जदीची मुस्कर आए बोले कोई बात नहीं अगर इस नश्वर सरीर से सदा अमर रहने वाला यस्वरा अे भगवान शेव ने धनुस मनाए है कि जनकLo membaz के पास वही धनुस था कंसराजा के पास वहीधनुस था देवताओं के पास जो बज्र बना है वे भी इसी में से है अर्थात ये भी महराज दधीक ची की ही हड्डियों से बने हुए है उन्हें शंग्राम हुआ है और विश्वरूप की मिर्तु के बाद कुरुद हुए तुर्ष्टान ने अपने तपवल से जो ब्रतासुर को पैदा किया है यग्य भूमी से हवन कुन्ड से उस ब्रतासुर के साथ बज्र के साथ इनका भयंकर युद्ध होने लगा है देवराज इंदर बज्र को लेकर के ब्रतासुर के साथ युद्ध कर रहे हैं भयंकर युद्ध हुआ है तो देवराज इंदर के हाथ से बज्र छूट गया है जब बज्र छूट गया तो भृत्रासुर बोले घवराओ मत राजयन उन्हें साबदान हो जाओ और अपने बज्र को उठाओ और इस समय मेरा मन भगवान के चरणों में लग रहा है बज्र का प्रहार करो मैं देह त्यागने के लिए तयार खड़ा हूँ ऐसा कहते हुए आप ब्रत्रासुर देखो क्या भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं नाक प्रिष्टम न चपारमेष्ट्यम न सार्वभोमं न रसाधिपत्यम न योग सिधीन पुनर्भवम्मा समझ्य सत्वा विरहय कांखे हे प्रभु अहम हरे तब पादैक मूलं दासानु दासो भवितास्मिभूयः हे प्रभु ए गोविंद भृत्तासुर प्राथ्मा कर रहे है प्रभु मुझे जन्म जन्म अंतर में आपके दासों के दासों का तासत्यु प्राप्त हो अर्थात में आपके दासों का दास बनो और मेरा मन सदा आपका इस्मरण करता रहे मेरी वाणी सदा आपके गुणगान करते रहे मेरे हाथ सदा आपके लिए समर्पित कर्म ही करते रहे न तो मैं स्वर्ग चाहता हूँ न मैं परमेश्वर होना चाहता हूँ ना मैं धर्ती का राज चाहता हूँ ना रसातल का राज चाहता हूँ ना योग सिद्ध चाहता हूँ ना सिद्धी सिद्ध चाहता हूँ क्या चाहते हो बिरतासर प्रात्ना कर रहा है प्रभो मैं तो यही चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे बिरह में रोता ही रहूं, रोता ही रहूं